इस बात से बिल्कुल भी इनकार नहीं किया जा सकता कि परिवार में लड़की के पैदा होते ही उसे शादी का सही मतलब सिखा दिया जाता है। मुझे भी बचपन से यही सिखाया गया कि शादी एक पवित्र बंधन है जिसे हर कीमत पे संजो कर रखना चाहिए। शायद ऐसा इसलिए भी क्योंकि मेरे माता पिता और भाई बहनों की मैरिड लाइफ बहुत ज़्यादा खुशहाल थी। यही एक वजह थी कि मैं इस तथ्य पे विश्वास करने लगी थी कि जिससे भी मेरी शादी होगी उसके साथ मैं एकदम कदम से कदम मिला के चलूँगी। लेकिन मेरे साथ ऐसा हुआ नहीं। समय के साथ मुझे समझ आया कि कैसे हम दूसरे की खुशियों की परवाह करते हुए खुद की खुशी को दांव पे लगाना लगाकर असल जब शादी हुई तो उस समय मैं केवल बीस साल की थी। अपनी शादी को लेकर मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी, लेकिन इसलिए क्योंकि मुझे यकीन था कि मेरे माता पिता की तरह मेरा वैवाहिक जीवन भी काफ़ी अच्छा होगा। उन्होंने मेरे लिए एकदम सही इंसान चुना होगा जो मुझे हमेशा खुश रखेगा। लेकिन मैं नहीं जानती थी कि मेरी किस्मत में कुछ शादी से पहले मैं अपने होने वाले पति से एक से बा दो बार मिली थी। वो काफ़ी शर्मीले और शिष्ट था। मुझे देखकर मुझे ये लगा कि मेरे लिए एकदम परफेक्ट है। मैं अपने फैसले से काफ़ी ज़्यादा संतुष्ट थी। मेरे पिताजी ने भी मेरी शादी बहुत अच्छे से की थी, लेकिन शादी की पहली रात मेरे साथ कुछ ऐसा हुआ जिससे मेरी ज़िंदगी पूरी तरह से हिलकर रख रख दी। सभी जानते हैं कि शादी की रात कितने मायने रखती है। इस अनुभव को यादगार बनाने के लिए मैंने खुद को तैयार कर रखा था। मेरे पति अंदर आए, बैठे और मुश्किल से कुछ मिनट ही मुझसे बात की। उन्होंने यह कहकर बात ख़त्म कर दी कि ये वह थक गए। मैं भी यही सोचा कि शायद रस्मों के कारण थकान हो गई होगी, इसलिए मैंने भी इस बात पे ज़्यादा रिएक्ट नहीं किया। मेरी शादी को एक सप्ताह बीत चुका था और मेरे पति ने मुझे अब तक छुआ तक नहीं था। मुझे कुछ अजीब सा लग रहा था, लेकिन मैं अपनी तरफ से पहल नहीं करना चाहती थी ऐसा, क्योंकि मैं भी बहुत शर्मीले स्वभाव की हूँ। वैसे मैं बहुत सभ्य व्यक्ति थे, लेकिन एक चीज़ जो मुझे बार बार परेशान कर रही थी कि वही कि ये मेरे साथ फिजिकल होने से कोई दिलचस्पी क्यों नहीं लेते। यही नहीं, जैसे जैसे समय बीतता गया सबके उनके साथ रहकर मुझे ऐसा लगने लगा कि वह मेरे पति बनने के बजाय दोस्त बनना रहना ज़्यादा पसंद कर रहा। महीने बीत गए, वैसे ही मुझे हर रोज़ एक नई चीज़ें अनुभव होने लगी।
लेकिन अब भी हमारे बीच शादी नई कपल वाली अनुभव नहीं थी। ऐसा लग रहा था कि शादी करना और इसे बनाए रखना इनकी मजबूरी बन गई है। मैंने कभी उनसे शिकायत नहीं की। ऐसा इसलिए क्योंकि वे बेहद नेक दिल और दयालु इंसान था। मुझे उसके साथ किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं थी। लेकिन इसके बाद भी लगता मेरी शादी में कोई कमी है। हमारी शादी के एक साल बीत गया और हमारे बीच छोटी सी बात को लेकर झगड़ा हो गया, जो वास्तव में गंभीर लड़ाई बदल गया। मेरे मन में गुस्सा था, तो मैंने कह दिया कि मैं एक पति के लिए तरसती हूँ जो मुझे कभी नहीं मिला। जैसे ही मैंने ये शब्द बोला, मेरे पति एकदम से चुप हो गए और बिस्तर के किनारे पे जाके बैठ गए। मैंने जब उन्हें रोता हुआ देखा तो मैं चुप हो गई, मैं दंग रह गई। ऐसा इसलिए क्योंकि मैंने आज तक उन्हें मेरे सामने कभी इतने कमज़ोर होते नहीं देखा था। मैंने उन्हें परेशान देख दिलासा दिया, तभी उन्होंने मुझसे माफ़ी मांगी और कहा कि इनका इरादा मुझे चोट पहुंचाने का बिल्कुल भी नहीं था, लेकिन उन्होंने महिलाएँ पसंद नहीं है। मैं कांपते हुए अपनी जगह पे खड़ी हो गई। उन्होंने काबू की और समलैंगिक हैं। मैं कुछ समझ नहीं पा रही थी। मैंने फिर पूछा कि आप समलैंगिक हैं? तो उन्होंने मेरी तरफ देखा और कुछ नहीं कहा। मैं यही सोच रही थी कि मेरी शादी बस एक दिखावा थी। मैं बिस्तरे पे चुपचाप लेट गई और हकीकत से भागने के लिए सोने की कोशिश करने लगी, लेकिन मैं अच्छे से जानती थी कि यह सपना नहीं, मेरे पति पुरुषों को पसंद करते। मुझे यह बात हर हालत में स्वीकार करनी थी, लेकिन इस दौर मेरी अपनी खुशी का क्या। मैंने अपनी खुशी की परवाह किए बगैर उनके साथ जीवन भर शादी ढोंग रचाने का फैसला किया। हालांकि मुझे धोखा दिया, लेकिन उन्हें मुझे माफ़ी मांगी। उन्होंने कहा वह सब कुछ मुझे बताना चाहते, लेकिन उन्हें लगा कि वैवाहिक जीवन में व्यस्त होने के बाद शायद बदल जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। हमारे फैसले किया कि अब ऐसा नहीं चल सकता, हमें किसी न किसी निष्कर्ष पे तो पहुंचना ही था। ऐसे में किसी न किसी निष्कर्ष पे तो पहुंचना ही था। ऐसे में हमें तलाक की अर्जी दायर की, जिसकी वजह से हमारे परिवार के बीच संबंध खराब हो गए, लेकिन मेरे और मेरे पति के बीच दोस्त के रूप में रिश्ता बहुत अच्छा हो गया। मैं उन्हें समझाई और भावनाओं कद्र की। वह भी काफ़ी खुश थे अपने जीवन में, मैं भी काफ़ी खुश। सच कहूँ।